हमने motion in horizontal spring पढ़ाया था कर लिया आप लोगों ने आज हम बात करने जा रहे हैं vertical oscillations of a body suspended by a light spring अगर किसी spring से कोई हम एक vertical spring ऐसे लटका दे सीधे और उसमें कोई body लटका दे तो उसमें किस प्रकार के oscillations होते हैं उसके बारे में हम बात करने जा रहे हैं तो लिखे हेडिंग डाल दिएगा vertical oscillations of a body vertical oscillations of a body suspended by a light spring suspended by a light spring तरह समझनी की कोशिस करिएगा इस spring को जड़ा ध्यान से खुद समझेगा का आप spring लटका है हुए हैं देखे आप एक spring ले लिजए ऐसे और ऐसे यह spring है इसका force constant हम के माल लेते हैं force constant क्या होता है force constant क्या बताय गया था आपको कोई बोलेगा unit length increase करने में जतना spring पर force लगाना पड़ता है that is the force constant of the spring ठीक है अब देखे इसकी कुछ भी length है मैं माल लेता हूँ कि इसकी capital L length थी शुरुआत में इस spring की यह spring ऐसे लटकी वी है अब हमने क्या क्या इसमें एक body लटका दी जिसका mass M था तो simple सी बात है spring की थोड़ी से लंबाई बढ़ जाएगी यह spring की थोड़ी से लंबाई बढ़ दी यहाँ पर एक body लटकी वी है और यह body का weight नीचे की और काम कर रहा है और मैंने माल लिया कि इस spring की length में small n increment होता है small L अब बताईए इस पर restoring force की धर की और काम करेगा उपर काम करेगा तो इस पर एक restoring force काम करने लगेगा F वो किस पर depend करता है length के increment पर जितना ज्यादा increment करोगे length उतना ही restoring force काम करेगा तो F is equal to क्या होगा minus KL है मैं राइट हुने बताया था कि F proportionate L होता है और F is equal to minus KL where K is what K is a force constant of spring force constant है अब यह बताईए किया हाँ हाँ spring constant भी कहते है हाने वो spring constant भी कह सकते है force constant of spring लिख दिजिएगा अब ज़रा समझेगा क्या इस condition में body oscillation करेगी नहीं करेगी यानि इस पर resultant force कितना काम कर रहा है zero काम कर रहा है यानि इन दिस in this situation या इन दिस condition जो resultant force एक्ट कर राई spring पर resultant force acting on the body स्प्रिंग ने कहिए force acting on the body कितना होगा हमने उसको मान लिया f plus mg अब आप ने कहा भई f plus mg क्यों किया भई f और mg की direction opposite है तो हमने f को already minus में ले रखा है इसलिए हमने f plus mg किया है is equal to zero याई f is equal to minus mg या f की value यहीं रख देते है तो यह हो जाएगा minus kl plus mg is equal to zero तो mg is equal to kl हो गया ये पहली कुशन आ गई अब जड़ा समझीगा हमने क्या किया इस body को थोड़ा सा slightly नीचे को खीचा और छोड़ दिया अब क्या होगा अब ये body उपर नीचे औसलिट करेगी देखे अब हमने का कि हमने slightly इसको नीचे के और खीचा थोड़ा सा तो थोड़ा सा खीचा मैं माल लेता हूँ कि मैंने इसको y length और increase कर दिया तो weight तो अभी नीचे के और काम कर रहा है और इसकी length में हमने थोड़ा सा mg इधर show कर दियेगा mg हमने इसमें y length और increase कर दिया अब इसको increase करने के बाद जब इसको आप छोड़ोगे तो यह spring oscillation करेगी और नहीं करेगी अब इस condition में जो restoring force काम करेगा एफ डैस होगा तो जो new restoring force होगा यहाँ पर new restoring force force F-डैस हमने माना है इसको लोग कितना होगा minus k और total length में increment कितना हुआ spring के l plus y अब यह बताएए कि क्या resultant force अभी भी 0 है क्या resultant force अभी भी 0 है नई क्योंकि body अब रुकी नहीं है यह spring oscillate कर रही है जैसे हमने इसको खीज के छोड़ा था वैसे यह oscillate करना शुरू कर दी ठीक है तो now resultant force acting on the spring now resultant force acting on the body on the body कितना होगा मैंने उसको मालिया f double dash कितना होगा आप कहेंगे f dash plus mg f dash की value क्या है minus kl minus ky minus kl minus ky और plus mg अब ही हमने आपको kl is equal to mg बताया है यहनि mg को आप kl लिख सकते हैं kl को आप mg लिख सकते हैं तो यहां लिखा जा सकता है minus mg minus ky plus mg हमने यहां क्या कर लिया है using equation 1 मैंने one equation को use कर लिया है तो mg mg cancel हो गया तो यह आगया f double dash is equal to minus ky यह resultant force spring पर act कर रहा है ठीक है इसे ज़र note करें आप concept समझ में आ रहा है main concept पकड़िएगा कि क्या हो रहा है पहले case में हम spring को जब बढ़ा रहे थे हमने कुछ कर रहे थे हमने body को लटकाया body ने उसको खीच लिया और body में रुख गई second case में हमने slightly उसको नीचे खीचा और छोड़ दिया अब वो oscillate कर रही है अभी हमने यह नहीं प्रूफ किया कि वो simple harmonic motion कर रही है अभी तो अपना calculation करके हम proof करने जा रहे हैं कि this body is performing simple harmonic motion ठीक है इसे note करिए कि इस alpha is the acceleration in the body अगर मैं माल लेता हूँ कि इस alpha is the acceleration in the body कि body पे जो acceleration है वो alpha है तो f double dash को लिख सकते हैं m alpha is equal to minus ky तो alpha की value आगई minus k upon my जड़ा ध्यान से देखिए k is a force constant वो already constant value है m is the mass of the body वो constant होता है तो alpha proportionate minus y acceleration is proportional to displacement and negative sign indicates that it is opposite to the displacement ये condition किसकी होती है जहाँ पर acceleration displacement के proportionate होता है और उसकी direction के opposite होता है ये condition किसकी पढ़ाई गई है आपको याद होगा simple harmonic motion की पहली condition वही थी ना कि body एक तो linear motion करे to and fro और दूसरे जो उस पर restoring force या acceleration act करे वो displacement के proportionate होना चीए है ना तो दिश शोज दाट ये क्या शोग कर रहा है दाट दा मोशन अब दा बॉड़ी इस कैसा मोशन होगा simple harmonic motion ये हमने प्रूफ करके दिखाया ठीक है डाइग्राम नोट कर लिया होगा अब हमको इसका time period निकालना है तो निकालेंगे its time period time period का simple formula क्या पढ़ाय गया था t is equal to 2 pi under root displacement upon acceleration displacement बोले तो y और acceleration बोले alpha तो 2 pi under root m y k तो ये time period किसी spring में vertical spring में लटके वे particle का होता है जब कि वे system कर रहा हो अच्छा अब अभी थोड़ी देर पहले हमने बताया कि as mg is equal to kl as mg is equal to kl यह अगर मैं k को गाइब करना चाहूं तो आएगा mg upon l तो यहाँ पर उठाग रख दीजे time period में तो time period का एक और formula जाएगा 2 pi under root m है और इसकी value आएगा mg upon l तो यह आएगा 2 pi root l by g यह time period of simple pendulum है यह l क्या है जो आपने पहले increment किया था body के लटकाने पर जब बोड़ी शुरुआत में लटकी थी तो जो increment हुआ था l वो l है तो 2 pi root l by g is the time period for simple pendulum अब मैं यहाँ पर 2 spring लेके चलता हूं और 2 spring में हम एक body लटकाएंगे तो लिखे motion of a body suspended by two springs motion of a body suspended by two springs देखे देखो दो spring से हम mask को लटकाने जा रहे हैं अलग-अलग spring के force constant हो सकते हैं हम first case लेके चल रहे हैं मैंने क्या किया दो spring को इस तरीके से लिया एक spring को ऐसे लिया और एक spring को ऐसे लिया देखे इन spring के अपने-पने force constant थे और दोनों को joint करके यहां पर दोनों को ऐसे joint किया और यहां पर हमने एक weight लटका दिया अब पहले यह बताओ दोनों ही spring में जो displacement होगा वो सेम होगा यह अलग-अलग होगा कि अब दोनों spring में common आप बांधे हुए है तो सेम देखो कैसे बंदी हुए है सेम ही तो होगा ना अच्छा तो यह दिस्प्लेश्मेंट तो सेम दिख रहा है हमको अब बताइए force constant के हिसाब से restoring force दोनों अलग-अलग value की लगाएंगे के same value की लगाएंगे चुक्कि restoring force होता है minus ky और k दोनों का अलग-अलग है तो restoring force दोनों अलग-अलग लेकिन दोनो restoring force की direction क्या होगी उपर क्यों और होगी तो जो net restoring force होगा हम माल लेते हैं कि let y be the displacement y be the displacement of both springs दोनों spring का जो displacement है वो वो y होगा एहम जानते हैं तो जो total restoring force काम करेगा यहाँ पर total restoring force f is equal to minus k1 y minus k2 y minus k1 plus k2 y f is equal to आपको दिख रहा है यह formula पिल्कुल पीछे वा लिक तरह है तो इसको लिस सकते हैं f is equal to minus k y जहाँ k क्या है where k is equal to k1 plus k2 यह क्या है यह है equivalent force constant हम को यह यह नहीं प्रूब करना है कि इसका जो motion shm होगा यह हम जानते हैं spring के case में हमने proof कर दिया है कि vertical spring में अगर कोई mass लटकाते हैं तो उसका जो motion होता है shm होता है यह हम जानते हैं तो जब इसका time period निकालेंगे its time period हमने बताया t is equal to 2 pi root m by k k command रख दो यह अपान है ध्यान रखेगा confuse मत होईएगा m by k तो 2 pi under root m by k बोले तो k1 plus k2 अब देखिए second case हम बात करने जा रहे है second case में हम spring को किस तरीके से जोड़ेंगे देखो द्यान से अगर मैंने ये एक spring ली ये एक spring है इसका force constant k1 है यहां से weight को लड़काया हमने और दूसरी spring हमने ऐसे ली है और यहां से इसको जोड़ दिया ये base है दोनों के इसका force constant k2 है ये m mask की body है अब बताईए दोनों में displacement same होगा या अलग लग होगा different very good और कोई answer ऐसे सोचा कि आपने कुछ दिमाग लगाया और कोई answer अच्छा very good और कोई earno साहब आप है आज नहीं है जरा सुनिये ध्यान से ये diagram तो clear दिख रहा होगा ना आपने दोनों spring को पकट रखा है अगर आप इस mask को नीचे के और धक्का मारोगे तो जितना इस वाली spring की length बढ़ेगी उतने यह तो compress होगी ना नहीं होगी भाई एक spring पर आप खड़े हो जाईए और एक spring पकड़ लीजे तो जितना वह खीचोगे उतने तो नीचे और दबेगी सही कह रहा हूं मैं तो दोनों में displacement सेम होगा अंतर यह होगा कि first spring will elongate by y and second spring will compressed by y ठीक है यानि कि अगर हम कह दे कि y is the increment in the length of first spring तो यह compression इसमें हो जाएगा y का बस यह अंतर होगा तो पहली बात सम्झा आ गई कि आप लिखेंगे कि वाई इस दा extension in length extension in first spring अगर मैं मालू कि first spring में y extension हो रहा है तो second spring में क्या हो रहा है उतना ही compression हो रहा है then y will be compression in second spring सही मैं कह रहा हूँ नहीं कह रहा हूँ second spring अब यह बताईए कि दोरों में जो restoring force लगेगा उनकी direction सेम होगी या अलग अलग होगी restoring force की direction पूछ रहा हूँ मैं आपको सोच के बोल ले हो कि बच जल्दी बोलने के लिए बोल ले हो यह बताईए एक second यह spring की लंबाई खीच रही है यह क्या करेगी इस body को कि दर क्यों खीचेगी पहली बाली spring की लंबाई खीच रहे हो तो यह spring body को कि दर क्यों खीचेगी यानि कि पहली बाली उपर क्यों खीचेगी एफ वन और नीचे वाली जो body है उसको compress कर रहे हो यह किसा धका मारेगी उपरी लगेगे ना तो अब बताईए restoring force एक्षन सेम है कि अलग-अलग है थोड़ा सा देखिए थोड़ा सा सोचिए वहाँ पर पहुंचिए आप body के पास सोचिए क्या action क्या हो रहा है ठीक है तो जो total restoring force काम कर रहा है total restoring force जो काम कर रहा है यहाँ पर f is equal to minus k1y minus k2y both the restoring force are in the same direction हाँ दोनों opposition कर रहे है यह वाली spring अपने elongation को oppose कर रही है अपने पुरानी state में आने का प्रयास करती है इसलिए अपने आपको खिषती है उपर की तरफ और यह वाली a spring compress कर रहे हो तो उस compression को oppose करती है इसलिए वो उपर की ओर धका मारे सही मैं कर रहा हूं नहीं कर रहा हूं तो यह आगया minus k1 plus k2y देखो physics feel करने वाली होती है you have to experience it कि हो क्या रहा है यहाँ पर action क्या हो रहा है और अच्छी बात है कि जो हमारे सामने हो रहा है वह हम यहाँ पड़ रहे ठीक है तो f is equal to हो गया यहाँ पर minus ky जहांके आप इसके पहले बिलिख चुके है कि k1 plus k2 equivalent force constant है तो अगर इस time period t is equal to 2 pi root m by k when you put the value of k it will become root m by k1 plus k2 so this is the time period अब जड़ा एक और cases में आता है third case अगर मैं series में दो springs लगा देता हूं हमने कल बताया था जिसे टगाफ वार होता है तो सभी लोग उस जो thread होती है उस पर रसी जो होती है same force लगाते हैं हाँ उसकी इसाफ से उनका displacement कम जादा हो सकता है खर मैं देख रहा हूं third case में कैसे बनाता हूं तो समझेगा third case ये एक spring है इसके नीचे मैंने एक और spring जोड़ दी है और यहाँ पर मैंने एक weight लटकाया है mg ये दो spring है इसका force constant k1 है इसका k2 है अब देखिए practically जब ये body खिचेगी तो पहले इसको खिचेगी फिर ये इस पर force लगाएगी इसको खिचेगी तो क्या दोनों में displacement same होगा यहाँ पर नहीं तो अगर मैं माल हूँ कि y1 is the displacement in first spring यहाँ अगर माल ने कि y1 is the displacement displacement को या extension length को जो भी language आप लिख दूँ is the displacement in first spring and y2 is in the second in the second अगर मैं माल लेता हूँ तो आप total displacement हो जाएगा y1 plus y2 लेकिन इन दोनों cases में हमने पहले भी case बताया था कि force same लगता है दोनों ताकस same लगाएगी ठीक है तो अगर मैं restoring force first के लिए बानता हूँ तो f is equal to minus k1 y1 तो यहां से यहां इससे निकालेंगे क्या y1 निकालेंगे तो minus f upon k1 निकलेगा और जब y2 निकालेंगे तो आएगा minus f upon k2 इस y1 y2 के लिए उठाये और equation number 1 में put कर दीजे putting y1 and y2 in equation 1 तो that will become y is equal to minus f upon k1 minus f upon k2 तो यहां से minus f common हो गया इसमें LC हम ले लेंगे तो यह आएगा k1 plus k2 upon k1 k2 तो यहां से जो f की value निकलेगी वो निकलेगी minus k1 k2 upon k1 plus k2 into y दिख रहा होगा यह कुछ force constant type की चीज़ लिखी भी है तो इसको लिखेंगे f is equal to minus ky where k is this much equivalent force constant और जब इसका हम time period निकालेंगे t तो 2 pi under root m y k k की value नगत उठागर के m y k है इसको पलट के लिखना पड़ेगा तो यह आजाए आपका k1 plus k2 upon k1 k2 यह आपका time period हो गया तो this is the third case आप लिखे simple pendulum simple pendulum simple pendulum का experiment भी कराए जाता है कुछ colleges में तो 11th में जाता experiment लोग कराते नहीं है चुकि लगता है ना कि हमको खुदी home exam में नंबर देना इसलिए कराते नहीं लोग बहुत चुके कराए जाता है थेके simple pendulum क्या होता है कहते हैं जब एक एक point mass को किसी string से लटका दिया जाए string एक धागे से लटका दिया जाए और string कैसा होना चाहिए एक तो weightless होना चाहिए पर जिस धागे से आप लटका होगे वो thread से वो weightless होना चाहिए दूसी चीज वो inextensible होना चाहिए मतलब उसकी length न बढ़ जाए कि आपने उसको ऐसे से swing कराया और वो rubber band की तरह उसकी लंबाई बढ़ दिया और flexible होना चाहिए ठीक है तो जो arrangement होता है उसको हम कहते है simple pendulum ये एक base है इसमें से एक हमने thread लटका दिया ऐसे L length की और इसमें एक हमने एक mass particle बान दिया इसको हम bob कहते है bob कहा जाता है ठीक है और इसको हमें oscillate कराना है तो ये जो arrangement है इसमें जो thread लगाई गई है ये flexible है in extensible है मतलब ये नहीं कि ये बिल्कुल इकदम से जब नीचे ऐसे oscillate करे तो इसकी लंबाई बढ़ जाए और ये flexible in extensible और weightless है अब ज़रा समझेगा ये जब oscillate कर रहा है तो इसका time period हमको निकालना है बस यह concept है इसको ज़रा अपने mean position से ऐसे ले जाए थोड़ा दूर हमने का इसको theta angle से हमने गुमा दिया ये ध्यान रखिये है जो theta होता है न ये आप बहुत कम रखेंगे 5 degree, 10 degree, 15 degree ये नहीं कि आपने bob को पकड़ा और ऐसे ऐसे oscillate करा रहा है ये जुला जुला रहा है नहीं चलेगा उसका region मैं भी बता रहा हूँ ठीक है अब हमने इसको theta angle से ऐसे घुमा दिया जब यहाँ पर ये bob पहुँचा तो यहाँ पर इसका weight जो है थीटा क्यों? क्या नाम है इसका? corresponding angle corresponding होता है ना corresponding alternate interior बहुत सारा खंदान था पेडल एंगल के बीच का याद है उन सबी के नाम याद रखेगा अच्छा theta से लगा हुआ जो mg का component होता है वो क्या होता है mg cos theta आमने का था theta से लगा हुआ cause होता है हमने वैसे तो पढ़ा है कि horizontal component cause और vertical component sign लेकिन theta से लगा हुआ cause होता है और इसके perpendicular ये sign होता है mg sin theta अब बताएए यहाँ पर weight का मतलब force mg बोले तो force यहाँ कौन है जो इस bob को अपनी mean position के और लाने का प्रयास कर रहा है नहीं नहीं वो तो एक अलग बात है यहाँ पर कौन सा force है यह x displacement है यह यहाँ पर कौन सा force लग रहा है जो इसको इधर के और लेकिया रहा है mg sin theta mg sin theta की direction कि इधर क्यों रहे mean position की तरफ है ना तो इसका होता है यही restoring force है नहीं है हम बाप को ले जा रहा है ऐसे दूर की तरफ और force लग रहा है opposite यानि कि यह जो force है यह इस particle को अपनी mean position में लाने का जो effort लगा रहा है तो जो force किसी body को mean position के और ले जाए उसी को हम कहते है restoring force तो यहाँ जो restoring force simple pendulum और यह bob एक्चुली में इस जो particle है इसका नाम होता है bob देखें restoring force की हम बात कर रहे है restoring force s is equal to mg sin theta और चुकि direction इसकी क्या है मैं इसको mean position से दूर ले जा रहा हूँ और restoring force उसके उल्टा लग रहा है इसलिए हम यहाँ बाब minus mg sin theta अभी theta हमने क्या बताया कि theta is very small as theta is very small तो अभी आप लोगों ने size limit नहीं पड़ी होगी mathematics पड़ी है तो limit में नहीं पड़ी होगी तो मैं बता देता हूँ देखो sin 0 की value 0 होती है यह तो पड़ा होगा ना और tan 0 की value भी 0 होती है तो दोनों case में एक बात ध्यान रख लिएगा अगर angle बहुत छोटा होता है तो जो angle वही value मतलब अगर theta is very small तो sin theta को actually theta ही लिख दिया जाता है ठीक है तो as theta is very small so यहाँ पर sin theta को लिखा जाएगा only theta तो यहाँ क्या बन जाएगा theta हो जाएगा ठीक है अब theta की value कैसे निकाले हम तो देखे theta is equal to कैसे निकलेगा angle is equal to क्या होता है arc upon radius तो arc तो हो गया आपका यह x और radius सिंपल सी बात इसकी length है यह जो length आप ले रहे हो capital L देखो यह जानबूस्क मैं center से जोड रहा हूँ अभी मैं बात कर रहा हूँ यह हो गया L, इसमाल L मालो अच्छा लगेगा, यह L हो गया so f is equal to क्या हो जाएगा f is equal to minus mg into x upon L अब इस force से यह body oscillate करना सुरू कर रही है अभी हमने यह नहीं proof किया कि simple harmonic motion हो रहा है देखे अगर मैं मालनू कि if alpha is the acceleration if alpha is the acceleration तो f की जगे क्या लेसकते है m alpha is equal to minus mg into x by L mm cancel out alpha is equal to minus gx by L अब यह बताओ यहाँ पर कौन-कौन सी चीज constant है कौन-कौन सी चीज constant है g constant है और L constant है तो alpha proportionate minus x क्या proof हो गया हाँ because the acceleration is proportional to the displacement and negative sign shows that it is opposite to the displacement so this is the simple harmonic motion यह statement लिखना पड़ेगा आपको कि this is the condition of simple harmonic motion so it's time period जो होगा it's time period t is equal to 2 pi under root displacement यहाँ है x upon alpha तो x upon alpha की value यहाँ से क्या निकलेगी L upon g तो t is equal to 2 pi root L upon g तो यह आपका time period का formula है 2 pi root L upon g अब जड़ा एक चीज देखिए क्या यहाँ पर M है इस time period में M है नहीं है क्या show हो रहा है कि time period जो होता है mass पर depend नहीं करता मतलब क्या हुआ कि अगर कोई लड़की जूला जूल रही है अब आप कहेंगे लड़की क्यों लिया लड़का क्यों नहीं दिया जायतर जूला जूलते वे लड़की पिच्चरों में दिखाई जाती तो example में भी वो गर्डी लिखते है जूला जूलते वे आदमी नहीं दिखाई जाता इसलिए मैं भी वो example ले रहा हूँ लड़का भी जूल सकता है लड़का ही ले लेते हैं भाई time period मास पर डिपर्ड नहीं करता कर रहा है अँआ अँआ अँआँ अँआ जूसा लड़का या क्या effect पर मास बढ़ाना उसमें ले हो वो increase वो decrease काहे को decrease होगा क्या reason है भाई क्यों decrease होगा चले हम time period की बात कर रहा है जिसने increase बोला वो बोले increase क्यों होगा जिसने time period increase बोला वो पहले बताए increase क्यों होगा ने बता दी जो answer बता दी गलत होगा गलत होगा तभी तो सही हम करेंगे उसको कहां मास पार रहा भाई यहाँ पर इस time period में कहां एम आ रहा है अब आप कहेंगे बहुत मोटा लड़का बैट जाए रसी तूट जाए आरे वो तो पेर तूट जाए वो एक अलग चीज भी जागर के एर का फ्रिक्षन होगा उससे हमसे मतलब नहीं है कोई और फोर्स नहीं लग रहा है चुकि टाइम पीरिड मास पर डिपेंड नहीं करता इसलिए उसका टाइम पीरिड पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा समझ में आई बात दूसरी बात ये डिक्रीज वाले क्या वो ता रहे थे डिक्रीज का मतलब जानते हो क्या होता है जल्दी यल्दी जूला जूलना सुनू कर देगा कोई लड़का बैठ जाएगा जल्दी यल्दी कैसे जूलेगा कोई जूला थोड़ी रहा है उसको अब ये बताओ ज़रा समझेगा तो ये समझाया कि कोई भी व्यक्ति उसमें बैठ जाएगा टाइम पिरेट पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा अब ज़रा समझेगा एक चीज और T बराबर 2 पाई रूड ल बाई जी L एक्चुली होती है effective length effective length का मतलब ये होता है ये बाब है और ये थेड है इसके center से ये दूरी ली जाती है L इसको कहते है effective length ठीक है इसको निकालते कैसे हैं जब आप लैब में जाओगे आप धागे की लंबाई नाप लोगे इसके बाद vernier calipers की मतबस से इसकी radius निकाल लोगे और इस धागे की लंबाई में radius एड कर दोगे that will be the effective length of this simple pendulum समझ में आई बात अब आप कहेंगे vernier calipers का यूज़ करना हमको आता नहीं किते लोगों को आता है जोट मत बोलना vernier calipers अभी आता है इसी वक्त बता सकते हो अगर मैं कहूं कैसे करेंगे experiment बता सकते हो अब नहीं बता होगे चलिए माल लेते नहीं आता है नहीं मतलब बता नहीं सकते है ना तो देखो simple सा तरीका देखो simple सा तरीका मैं इसकी length कैसे माल मेजर करूंगा एक तो द्यान से सावधान यह आपको बाब हमने दिया एक simple सा तरीका समझेगा इस बाब को लीजिए और इसके चारों और धागा लपेट दीजिए लपेट दिया और इस धागे की लंबाई नाप लीजिए वो क्या होगा सरकंफ्रेंस होगा ना तो उससे आर निकाल लीजिए सम्मयागी बाद नहीं आगी तो आर निकालने का यह सस्ता और टिका हो तरीका मैं बता रहा हूँ वर्डे कलिपर्स यूज़ करने में कर दिक्कत हो वर्डे कलिपर्स लखा रहने दीजिए क्योंकि उसकी reading नहीं लिख बैठी वी है और बैठी वी जूला जूले को जुला रहा होगा अब जूला जूलते जूलते उस जूले पर खड़ी हो गई अब बताओ उसके जूले के time period पे क्या effect पड़ेगा क्यों करने अब तो कमी हो जाएगा भाई देखो वो तो ठीक है इसमें तो कुछ चेंज होना चाहिए क्यों कम हो जाएगा बताओ ऐसे बोला कि कुछ लॉजिक लगाया आपने हाँ ठीक बोल जो आता देखे आया इतने तुम हो गया सिंपल तुम time period काउंट कर लोगे जाकर किया रहे भाई नहीं हो पाता है भाई कहां सको जूला जुलाएं गड़ी देखेंगे हम कैसे ट्राइग किया मतब किसी को बैठाला जुलाया भी खड़े किया जुलाया एक्स देने एक मिनट एक मिनट जुला रुकने के कई कारण हैं हो सकता है friction की वज़े से भी रुक जाता है चीक है चले अब लड़की को जुला रहे हैं इसलिए कोई गर्डी देगी आंसर बताओ तुम लोग बताओ वही क्या आपने सुचा अरे यस नो कुछ भी बता दिए गलत बता दिए ऐसा ये जो हमारी feeling है ना कि सही आएगा तब ही हम बताएगे जा नहीं हमें जो आता बताओ देंगे teacher भी explain ना हम तो बताएगे आपको ने क्यों अब मैं बता रहा हूँ अब अब मैं बता रहा हूँ मैं बता रहा हूँ लेंद कहां से ली जाती है बॉडी के सिंटर अब मास से ठीक है जब वो लड़की बैठी वी थी तो हमारी बॉडी का सिंटर अब मास कहां करता है हमारी नाभी पे इंगलिस में क्या करते हैं उसको belly button कहते हैं क्या करते हैं मुझे नहीं मालू नाभी कह दो ठीक है नाभी आती है न हमारा weight नाभी पे act कर रहा है जैसे समझेगा हम बैठे हुए है और रसी कहाँ बंदी है उपर कही पेड़ में बड़ेगी है तो हम वहां से लेंद अपनी नाभी तक नापते हैं ठीक है जब लड़की खड़ी हो गई तो ये नाभी उसकी उपर जाएगी तो एक्टिव लेंद घटेगी ये बढ़ेगी यार ये बताओ थोड़ा सा तो तुम सोचते नहीं हो बहुत जल्दी आंसर क्यों देते हो थोड़ा सोचा करो भई देखे हम कितना जल्दी जवाब देते हैं ये बताओ भई वो पेड़ तो ऐसे यहां पेड़ दिखा देते हैं ये पेड़ है ये मेरी नाभी है अब मैं ऐसे बैटा हूँ, अब मैं खड़ा हो गया, अब पेर थोड़ी उपर चला जाएगा, तो अगर मैं बैट जाओ नीचे, ऐसे बैटता हूँ, तो ये लेंथ बढ़ जाएगी, जो मैं खड़ा हो जाओंगा, तो मेरी ना भी उपर आ गई, और पेर तो वही पर है, तो लेंथ घटी ये बढ़ी, घट गई ना, देखो प्रैक्टिकली सोच, पहले सोचे, देखो फिजिक्स का मतलब यू एपलाई ओ ब्रिन, कितनी क्विक आंसर देना जरू नहीं है, आप पहले सोचो, एल रिडियूस हो गया, एफेक्टिव लेंथ घट गई, तो टाइम पीरियाड भी जाएगा मतलब जूला जल्दी जल्दी चलेगा, अभी किसका जूला मंदा पड़ गया था, इसलिए पड़ गया था, कि हावे का जो फ्रिक्शन था ना, एयर का, वो वज़े हो सकती है, लेकिन एल कम हो जाएगा, तो टी कम हो जाएगा, टाइम पीरिड का मतलब क्या होता है टाइम पीरिट का मतलब होता है एक चक्कर लगाने में लगा समय मालिया वो एक सेकंड था अब कम सेकंड हो गया तो जल्दी यल्दी वो ऑसलेट करेगा समझ में आ गई बात समझ में आई बात अब एक कोशन और ये लॉजिकल कोशन है देखें फिजिक्स को पहले आप थोड़ा फील किया गरो भई देखो ध्यान से मैं एक गेंद ले रहा हूं एक बैलून ले रहा हूं ये बैलून है इसमें मैंने पानी भर दिया है बिल्कुल पूरा फुल पानी भ प्रियने लगा अब बताओ इसके टाइम पीरिड पर क्या फर्क पड़ेगा सोच के बोला जल्दवाजी ना करना फिर समझेगा ये बैलून है इसमें पानी भरा हुआ है अब आप कहेंगे तो फट जाएगा ये फटा नहीं है ये मोटा वला बैलून है इसमें पानी भरा ह हुआ है फुल और हमने इसको एक थ्रिट से बांद के ऑस्टिलीट करा दिया है और मैंने इसके नीचे च्छेद कर दिया है धिरे दरे पानी इसमें गिर रहा है इसके टाइम पीरिड पर क्या फर्क पड़ेगा कि सोच के बोलिएगा फिर मैं समझाता हूं अब जो जल्द आंसर दे सकते हैं ऐसा न समझें कि आंसर एक बार हमसे कहते हैं जल्दी आंसर गलत होगे द्वारा आंसर नहीं देंगे बताएंगे मैं बताओं यह बैलून है इस फूल आफ वाटर इसमें पानी भरा हुआ है और मैंने इसको लटका करके इसको हमने औसलिट करा दिया है और इसमें नीचे थोड़ा सा छेट कर दिया है अब बताना छेट मतलब पानी गिरेगा अब आप में यह तो नहीं कहा कि पानी गिर रहा है छेट से नहीं गिर रहा है तो अब बताओ इसके टाइम पिरेट पे क्या फर्क पड़ेगा क्यों अब मुझे सुने ध्यान से साउधान देखो बहुत ध्यान से समझीगा जब यह पूरा बैलूम भरा हुआ था तो उसमें इसका पूरा सेंटर ओफ मास यहां पर एक्ट कर रहा था सभी बोला हूँ में अच्छा अब जब उपर से पानी खाली होने लगा नीचे वॉटर बुरा बहुआ है तो सेंटर ओफ मास नीचे खिसकेगा गेरेख निचे वेट जादा है नमपने education center of mass की बात कर रहा हूं तो इसका center of mass नीचे खिसकना शुरू हो जाएगा यानि जो effective length आपकी L center से थी धीरे धीरे बढ़ने लगी तो अब time period का formula होता है 2 pi root lyg जब L बढ़ने लगा तो time period भी बढ़ने लगेगा सही कहां मैंने अब देखो ये बैलून हो गया आधा अब यहां मैं माल लेता हूं center of mass यहां पहुंच गया था है ना अब देखो आगे क्या action होता है अब जब ये पानी और खाली होगा तो क्या होगा नीचे पानी कम होता जाएगा उपर का portion बढ़ना सुरू हो जाएगा air अब नीचे आधे से क्या हो रहा है कि आधे जब पानी खाली हो रहा है तो ये center of mass फिर उपर चड़ेगा क्योंकि उपर का portion ज्यादा हो रहा है ना नीचे air बढ़ती जा रही है ना तो अब धीरे धीरे यह उपर बढ़ेगा तो time period घटना सुरू हो जाएगा और जब बैलून पूरा खाली हो जाएगा तो center of mass कहां पहुँझ जाएगा जहां पर पहले था तो इसका time period फिर वही हो जाएगा अब आप कहेंगे बैसाब जो बता रहे हो आप सर जी तब तक तो यह रुक जाएगा वो मैं मानता हूं रुकेगा नहीं मैं मान लेता हूं कि कोई other friction force नहीं लग रहा है इस पर समझ में आई बात आप कहेंगे जैसे से खाली सुरुआत में इसका center of mass जो है इस बैलून के center पर था जैसे यह खाली हो रहा है नीचे water का मास बढ़ रहा है मतलब नीचे के और shift हो रहा है center of mass जब आधा हो जाएगा तो center of mass यहां कहीं shift हो जाएगा तो जैसे ऐसे खाली होता जाएगा वैसे एफेक्टिव लेंथ बढ़ती जाएगी तो time period बढ़ता जाएगा और जब आधा हो जाएगा तो effective length आपकी मतलब center of mass और 10 पे आजाएगा तो time period maximum होगा और इसके बाद जब खाली होना शुरू होगा तो नीचे water कम होता जाएगा उपर air बढ़ती जाएगी तो center of mass फिर उपर जाएगा और फिर वहीं पर आ करके shift हो जाएगा और time period फिर वहीं हो रहे हो simple problem का यह आपका दो तीन चार डिगरी होना चाहिए ज्यादा नहीं होना चाहिए क्यों भाई ऐसा क्यों देखो कारण simple harmonic motion की पहली condition क्या थी कि तब motion should be in a straight line that should be to and to and fro motion along a straight line सही तो हमने कहा ना अगर आप बहुत ज्यादा उस्टेशन करा दोगे तो यह path कैसा हो जाएगा कर्ड हो जाएगा ना अगर आपने ज्यादा ऐस प्रकार से एंगल बढ़ा दिया माले यह mean position है आपने बहुत ज्यादा करा दिया तो यह path कर्ड path में move कर ना शुरू कर देगा यह तो यह straight line motion नहीं रहेगा it is not simple harmony motion सही करा हूँ मैं अचा अगर मैं कम angle लेता हूँ तो कम angle में लगबगे straight line रहेगा change होगा लगबगे straight line रहेगा इसलिए हम इसका जो angle होगा यह कम रखते हैं ठीक है दूसी बात जो bob हम इस्तेमाल करते हैं यह किसी metal का नहीं होना चाहिए यानि यह किसी metal का ना हो जैसे एक बार एक examiner कहीं प तो उस examiner ने principal से का कि आपके teacher को नहीं मालूम कि लोहे का bob नहीं इस्तेमाल किया जाएगा क्यों तेखे जो bob इस्तेमाल किया जाता है वह non metallic होता है metal लगता तो metal का है लेकिन वह magnetic field चुकि जब हम bob को घुमाएंगे तो bob magnetic field से affected होगा आप जानते हैं अर्थ के चारों और एक magnetic field है ठीक है तो bob जो इस्तेमाल करते हो metallic नहीं होना चाहिए मतलब उसमें magnetic field का effect नहीं होना चाहिए दूसी बात जो आप धागा इस्तेमाल करेंगे ना इसकी length एक मीटर से ज्यादा होनी चाहिए अगर आपने को experiment किया है और आपने उसकी length कम रखी है तो फिर वह exact value नहीं मिल is equal to 4 pi square into L by G, G is equal to 4 pi square into L by T square यहाँ पर किसी place का acceleration due to gravity निकाला जाता है इसकी help से हम क्या निकालते हैं acceleration due to gravity ठीक है तो हम करते क्या है हमको bob दे दिया जाता है हम उसको एक ऐसे लटकाते हैं और उसको shrink कराते हैं अब उसके oscillation गिनते हैं हमारे पास एक time नापने के लिए जो है watch होती है उस watch को देखते जाते हैं अब माले हमने 20 oscillation गिनने है 20 oscillation गिना और watch को stop कर दिया तो 20 oscillation का time निकल आया हमको time period निकल आएगा अगर 20 oscillation करने में उस watch को 20 second लगा तो actually में एक oscillation का time कितना होगा one second तो आपको t मालूम हो गया और जो आप experiment में apparatus लगाए हो उसकी effective length आपको मालूम है तो वहाँ पर g की value आप निकाल लेंगे तो what you'll measure with the help of simple pendulum actually the value of oscillation due to gravity बात सम्द में आ गई अब लिखिए second pendulum second pendulum second pendulum second pendulum second pendulum क्या होता है देखिए इत्वा लेंदी chapter था नाम से लग रहा है यह second मतब ऐसा pendulum जिसका time period two second होता है तो लिख लिजेगा if the time period of simple pendulum या आप pendulum लिखिए if the time period of pendulum is two second then it is known as second pendulum it is known as second pendulum अब इसके लिए condition क्या होती है देखिए t is equal to two pi root l y g ऐसा नहीं कि second pendulum बनाने में कुछ effort करना पड़ेगा t आप कहे रहो two second two into pi होता है 3.14 under root l हमको मालूम नहीं g है 9.8 जब squaring both the side करेंगे तो आएगा 4 is equal to 4 into 3.14 into 3.14 into l by 9.8 actually हमको l निकालना है 4 4 कर गया l की value आएगी 9.8 upon 3.14 into 3.14 इसकी value तक्रीबन आई है 0.99 meter मतब second pendulum की जो effective length होती है वो लगभग एक मीटर होती है यह अगर आप एक मीटर का effective length भूए बोल रहा हो धान रखेगा यह धागे के लंबाई नहीं है this is the length from the center of mass of the pendulum मतब जो आप pendulum बांद रहे हो उसको आप कहां से add करोगे तो आप ऐसा कुछ अर्जिस करोगे यह वाप और यह धागा यह thread यहां से लेकर के total यह तकरीबन 0.99 मीटर जब लोगे यह तकरीबन 1 मीटर लोगे और उसको oscillate कराओगे तो उससे जो time period मिलेगा वो 2 second मिलेगा यह second pendulum होता है ठीक है अब आप जानते है gravity में आपको पढ़ाया भी गया होगा कि अर्थ के उपर बहुत height पे जाओगे तो वहाँ g की value घट जाती है तो जब आप t ब्रावर 2 रूड ल बाई g करोगे और g घटाद होगे तो time period बढ़ जाएगा मतलब कोई घड़ी अगर pendulum वाली घड़ी है या अर्थ के बहुत गहराई में आप जाते हैं जैसे mines वगरा होती है coal mines वगरा उसमें जाते हो तो वहाँ भी g की value घड़ जाती है तो वहाँ भी time period बढ़ जाता है यादि कि वहाँ जो घड़ी होती है जो एक घंटे में चकर लगाएगी उस एड़ घंटे में चकर लगाएगी सुस्त पर जाती है ठीक है